Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES। तो आप सभी से बीएड हो, चाहे आपने NIOS D.EL.ED किया हो, kvs हो, BPSC TRE 2.0, सभी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है। जैसा कि आपको पता है कि अभी BPSC TRE 2.0 का जो एग्ज़ाम रहा 1 से लेकर 12 तक, इसकी Cut-off से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें सामने निकल कर आ रही हैं। एंड आप में से बहुत सारे लोगों ने अपने मार्क्स बताए हैं, तो उस बेस पे मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाली हूँ। साथ में NIOS D.EL.ED का सप्लीमेंट्री रिजल्ट हो गया, चाहे kvs हो गया, इस पर क्या इम्पैक्ट पड़ा है। एंड बीएड, 22,000 ऐसे बीएड अभ्यर्थी हैं जो कि अभी सबसे ज़्यादा परेशान हैं, क्योंकि बिहार में आपने देखा होगा कि हर ज़िले वाइज जो है नोटिस गई है कि आप बताइए कि आपके यहाँ पे कितने बीएड जो हैं 1 टू 5 में शामिल हैं। ठीक है, तो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, सो that आपको ऐसी अपडेट मिलता रहे। सबसे पहले मैं एक चीज़ तो क्लियर कर देती हूँ कि अब आप में से जो लोग भी 1 टू 5 के टीचर बनना चाहते हैं, पहले से क्लियर रखना कि आपको D.EL.ED करना है, क्योंकि जो D.EL.ED किए हुए अभ्यर्थी होंगे वही जाकर 1 टू 5 में सेलेक्ट हो सकते हैं। क्योंकि अभी बीच का सारा आपने सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट सारी चीज़ें आपने देखी ही हैं। तो एंड अभी बिहार में जो है D.EL.ED Entrance Exam है 2024 में, एप्लीकेशन इसका जनवरी में स्टार्ट हो जाएगा, मार्च में एग्जाम है। तो अगर आप जो है D.EL.ED करके 1 टू 5 के टीचर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक भी दिया हुआ है। एंड मैं यहाँ पे कुछ, अ, बुक्स के बारे में बताऊँगी, आप वो ज़रूर देख लेना, क्योंकि अभी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही है कि आप पहले से सोच समझ के फॉर्म भरें कि आपको बीएड करना है या D.EL.ED। तो, तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बिहार D.EL.ED संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 चाक्षु प्रकाशन की किताब के बारे में बताना चाहूँगी। आप सभी का एंट्रेंस का एग्जाम है, आप इस बुक की मदद से अपना एग्जाम अच्छे 100% क्लियर कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये इनकी स्टडी गाइड है, जहाँ पर आप देख सकते हो 3000 से ज़्यादा एमसीक्यूज, 4 आपको सॉल्व पेपर्स मिलेंगे। एंड आप इसमें सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर सकते हो, Hindi, math, science, GS, English, reasoning. And इस बुक में क्या है वो मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगी। आप इनका सिलेबस देखते, देख सकते हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग इन्होंने इस बुक को तैयार किया है। बुक में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जैसा कि लिखा था कि 4 सॉल्व पेपर्स मिलेंगे, सेकंड शिफ्ट का आप देख सकते हो 2023 में जो एग्जाम हुआ था वो भी इस किताब में आपको मिलेगा। एंड आप देख सकते हो इस स्टडी गाइड में आपको इस तरीके का कॉन्टेंट मिलेगा। सो, आप चाक्षु प्रकाशन के स्टडी गाइड के साथ साथ आप इनकी प्रैक्टिस सेट भी ले सकते हो एंड आप अपना स्कोर भी इंप्रूव कर सकते हो। सारी डिटेल्स आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से चेकआउट जरूर करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैंने आपको हमेशा से बताया कि Cut-off से रिलेटेड जो एजम्पशंस होते हैं, जो भी चीज़ें बताई जाती हैं, वो स्टूडेंट्स के ही थ्रू हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन आती है उसी के माध्यम से। अभी जो एग्ज़ाम हुआ, अगर मैं यहाँ पर आपको बताऊँ पिछली बार के कंपेयर में, तो इस बार आपको Cut-off ज़्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि पिछली बार क्या हुआ था कि ऐसा सुनने में भी आ रहा था कि यूपी के जो कैंडिडेट्स हैं वो इसलिए ज़्यादा सेलेक्ट हुए हैं because वो सुपर टेट की प्रिपरेशन कर रहे थे। बिहार के अभ्यर्थी नियोजित शिक्षक जो चल रहा था उसी पे डिपेंड थे। इस बार क्या है कि बिहार के स्टूडेंट्स चाहे अदर स्टेट बहुत ज़्यादा मेहनत किए हैं, तो आपको Cut-off अच्छा खासा देखने को मिलेगा। मैंने देखा कि बहुत सारे लोग Cut-off बता रहे हैं, जैसे कुछ लोग बोल रहे हैं कि 70 प्लस जाएगा, कुछ 65 बोल रहे हैं।
मैं तो ये बोलूँगी कि देखो आपने अपना आंसर किसे मैच कराया होगा एंड आप खुद देखिए कि क्या आप जो है, क्योंकि पता चल जाता है जब हम एग्ज़ाम देकर आते हैं ना और जब अच्छा खासा नंबर होता है तो समझ में आ जाता है कि यह सिलेक्शन हो ही जाएगा। अब वो चालीस, पचास, पचपन वालों का नहीं हो पाएगा, ये ज़रूर मान के चलना। पिछली बार था कि चालीस वालों का भी हो जाएगा, पैंतीस वालों का भी हो जाएगा, बट हुआ किसी का नहीं, आपने देखा होगा। इस बार तो सीट भी कम है, आप देखो वन टू फाइव में एक हज़ार के लिए, अगर मैं नौ हज़ार की बात नहीं कर रही हूँ कि you are में एक हज़ार है, तो टोटल एक लाख लोगों ने फॉर्म भरा है। सिक्स टू एट में बत्तीस हज़ार, सबसे ज़्यादा कंपटीशन सिक्स टू एट में देखने को मिल रहा है। अच्छा, सब्जेक्ट्स की बात करते हैं तो इस बार जैसा कि अभ्यर्थियों के माध्यम से बताया गया है कि जो सिक्स टू एट का जो सोशल साइंस हो गया, चाहे आपका मैथ साइंस हो गया, वो ज़्यादा टफ आया था नाइन टू टेन के कंपेयर में, बट नौ से दस में सोशल साइंस से भी ज़्यादा टफ आ गया था मैथ्स। तो यहाँ पर अगर मैं Cut-off के बारे में बताऊँ तो वही आपका ये है कि आप इतना मान के चलो कि आपका सत्तर से अगर ऊपर है अभी के लिए, क्योंकि देखो वही फील होगा, फिर होगा कि साठ बता दिया, पैंसठ बता दिया और होता है नहीं। तो मैं आपको एक चीज़ बता रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि जो स्टूडेंट्स एग्जाम देकर आए हैं और जिनका अच्छा खासा नंबर है, उन्होंने अपने स्कोर्स बताए हैं कि किसी के नंबर जो है सेवेंटी टू बन रहे हैं, किसी के सेवेंटी फाइव बन रहे हैं। आंसर किसी तो मैच आपने करा ही लिया है। तो आपसे एक रिक्वेस्ट भी है कि कॉमेंट सेक्शन में आप अपनी कैटेगरी के साथ और बताना कि आपने कौन सा एग्जाम दिया है, साथ में आप अपने स्कोर ज़रूर बताना जो आपने मैच किया है। इससे क्या होगा कि अभ्यर्थियों को भी एक आइडिया लगेगा, क्योंकि अब वैसा नहीं है कि तुक्का लगा दिया जाए, क्योंकि अब तो आंसर की आ चुकी है, एग्जाम हो रहा है, आंसर किया जा रहा है, स्कोर्स आपको पता चल जा रहे हैं, इससे एक आइडिया मिल जाएगा। वैसे अभी तक मैंने भी जितना एनालिसिस किया है और जितना आपने मार्क्स बताए हैं, तो आप चाहें किसी भी कैटेगरी के हो, अगर आपके सत्तर नंबर बन रहे हैं ना तो आप सेफ हो, ठीक है। और अगर मान लीजिए आप एससी से हैं या फिर ईबीसी से हैं और सेवेंटी मार्क्स है, तब तो ऑब्वियस ही बात है आपका हो जाएगा, ठीक है। बट हाँ, सिक्स टू एट में आपको कंपटीशन इस बार ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर Cut-off की बात करें तो आपको one to five and six to eight दोनों में ज़्यादा देखने को मिल सकता है। साठ, बासठ, तिरसठ इस पर भी अभी रिस्क है, क्योंकि जो कैंडिडेट्स अपने मार्क्स बचा रहे बता रहे हैं, सबके सत्तर आ रहे हैं, सबके पचहत्तर आ रहे हैं, तो आप समझ सकते हो पिछली बार तो कुछ लोग चालीस और पैंतालीस पे भी उम्मीद बना लिए थे। तो अगर आपने एक से बारह में, चाहे आप किसी भी एग्जाम वन टू मतलब एक से बारह में किसी के लिए भी अपीयर हुए होंगे, तो मैं तो बस इतना बता बोलना चाहूँगी कि अगर आप सिक्सटी फाइव टू सेवेंटी के बीच में भी हैं तो थोड़ा बहुत चांसेस हैं, बट हाँ सत्तर से ऊपर वालों का तो ऑब्वियस ही बात है कि हो ही जाएगा, ठीक है। अब ये मत बोलना कि इतना ज़्यादा तो नहीं जाएगा, पिछली बार भी यही हो रहा था कि इतना ज़्यादा नहीं जाने वाला था और इतना ज़्यादा चला गया, और इस बार सब लोग अच्छे से पढ़ के दिए हैं। पिछली बार जो लोग एक दो नंबर से रह गए थे ना, वो लोग भी इस बार दिए हैं, तो आप समझ सकते हो कि Cut-off कम तो नहीं जाएगी। अब बात कर लेते हैं NIOS D.EL.ED का। देखिए, केंद्रीय विद्यालय ने अभी तक NIOS D.EL.ED का रिजल्ट जारी नहीं किया है, होल्ड पे रखा है, और जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट आई है आप समझ सकते हो बीपीएससी में वो भी उनका आया है। ये कोई ऐसा नहीं है कि जिसके नंबर कम थे उनको दे दिया गया है। ये डीओबी पे या फिर जैसे कि होता है कि सेम डीओबी हो गया, सेम मार्क्स मार्क्स की वजह से वो पीछे रह गए थे, केवल उनको ही मौका मिला है, ठीक है। सेम वैसे ही इसमें भी सब डीएलएड वालों का रिजल्ट नहीं आया है, NIOS D.EL.ED वालों का बीपीएससी के सेवन्थ फेज़ में। एंड kvs ने अभी भी होल्ड करके रखा है, अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है। एंड देखते हैं कि केंद्रीय विद्यालय जो 300 से 400 के आसपास जो NIOS D.EL.ED हैं जो कि सेलेक्ट हो गए थे केंद्रीय विद्यालय में, अच्छा खासा नंबर है उनका और इंटरव्यू में भी उनके अच्छे ही मार्क्स होंगे, ऑब्वियस ही बात है, बट उनको होल्ड पे रखा गया है। और उनकी जो टीम है वो अब देखते हैं कब तक उनके माध्यम से बताया जाता है, बट अभी तक तो यही सामने आ रहा है कि अभी तक कुछ, कुछ जो है उतनी तैयारी नहीं हुई है। या फिर अगर ये भी कहा जा सके जैसा कि बीएड के साथ हुआ था कि रिजल्ट आया और रिटर्न में उनके मार्क्स भी आए बट वो इंटरव्यू तक नहीं पहुंच पाए। सेम इनके साथ भी ऐसा हो गया है कि सेलेक्ट हो गए बट ये अभी तक इनके पास ज्वाइनिंग लेटर नहीं आई है। आपको इसमें क्या लगता है, क्या केंद्रीय विद्यालय इनका रिजल्ट जारी करेगा या नहीं करेगा? प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना। अच्छा, एक चीज़ और है, जैसे कि अगर BPSC TRE 2.0 में आप अपीयर हुए, आपके मार्क्स अच्छे नहीं हैं, आपकी 40-45 बन रहे हैं ना, तो मैं ये बोलूँगी कि आप BPSC TRE 3.0 के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। उम्मीद मत रखना कि 40 पे हो जाएगा, 45 पे हो जाएगा, क्योंकि खुद पता चल जाता है जब पेपर देकर आओ, अपने मार्क्स हम मैच करते हैं ना तो हमें समझ में आ जाता है। क्योंकि आसपास ऐसा तो नहीं है कि आपने भी आसपास देखा होगा कि कितने कितने नंबर आ रहे हैं, किस स्टूडेंट्स के कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो अगर आपके स्कोर्स कम है ना तो उम्मीद मत पालना और अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो। BPSC TRE 3.0 के लिए पचास हज़ार के आसपास वैकेंसीज आएगी। तो मैंने आपको यहाँ पे बीपीएससी जो TRE 3.0 है उससे रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन मैंने पहले भी दी थी कि के के पाठक जी के द्वारा बताया गया था कि आप बीएड हैं, आप डीएलएड हैं, 1 से 5, 9 से 10, 11 से 12 सभी को मौका मिलने वाला है 6 टू 8 में। जिसका नहीं होता है उनके पास तो एक अपॉर्चुनिटी है ही। एंड अब तो बीपीएससी हर साल अगस्त के लास्ट वीक में पेपर कराएगी ही कराएगी। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है, चाहे वो Cut-off हो, चाहे BPSC TRE 3.0 हो, चाहे NIOS D.EL.ED हो। और ctet में भी वही चीज़ है कि 1 टू 5 में केवल डीएलएड वाले ही अपीयर होंगे, इसलिए मैंने पहले ही बोल दिया है। अब आपको सोच समझ के करना है डीएलएड या फिर बीएड, ठीक है। और बीएड वालों के लिए भी एक अपॉर्चुनिटी है कि dsssb में टीजीटी की वैकेंसीज आने वाली है साढ़े चार हज़ार के आसपास, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। Cut-off से रिलेटेड प्लीज़ मेरे रिक्वेस्ट है आप सभी से कमेंट जरूर करें ताकि एक और अच्छा आइडिया मिले। अभी तो जो स्टूडेंट्स मुझे बताते हैं उसी बेस पे मैंने आपको बताया है, क्योंकि सभी के नंबर ही आ रहे हैं, बहत्तर आ रहा है, किसी का सेवेंटी फाइव आ रहा है, कुछ लोग तो एटी मार्क्स भी बता रहे हैं अपने, ठीक है। तो Cut-off से रिलेटेड अभी यही है, जैसे जैसे आपके मैसेज आएंगे मैं आपको इसमें डिटेल में कैटेगरी वाइज बताऊंगी। एंड NIOS D.EL.ED का जैसे जो भी इन्फॉर्मेशन आएगा वो भी मैं आपको अपने चैनल से बताने की कोशिश करूंगी। बाकी सप्लीमेंट्री रिजल्ट, वेटिंग लिस्ट, इसके चक्कर में मत पड़ना, क्योंकि बहुत बड़ा धोखा तो हो ही गया। कहाँ सोचा था कि आएगा बारह हज़ार, चार हज़ार भी नहीं आया, आया है दो हज़ार के आसपास। वो भी उसमें आपने देखा ही होगा कि सिलेक्शन किसका हुआ है, वो आप सभी को पता है। तो चलिए ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी, बाकी कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ बता दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.